तुम अपने घर की नई टाइल्स को देखकर चार दिन खुश हो लेते हो। तुम अपनी नई गाड़ी को देखकर चार दिन खुश हो लेते हो। तुम नए कपड़े को पहनकर चार दिन खुश हो लेते हो। और यही दिखाता है कि तुम्हारा जीवन कितना खोखला है। कहीं से तुम पचास टका डिस्काउंट पर कपड़े खरीद लाए हो और तुम चार दिन खुश हो लेते हो। लेकिन तुम इतने बेहोश हो कि तुम्हें यह तक पता नहीं है कि तुम्हारी ज़िंदगी जो है यहाँ पर पूरी डिस्काउंट पे चल रही है। तुम्हारे घर की दीवारों को कलर करके, तुम्हारे जूतों को पॉलिश करके, तुम्हारे चेहरे को मेकअप लगाकर, तुम्हारे दिमाग में ज्ञान भरकर, तुम इतना याद रखो कि तुम इस ज़िंदगी में कुछ ज़्यादा उखाड़ नहीं रहे हो। ज़िंदगी लेकर तो तुम आ गए हो, लेकिन तुम्हें यह तक पता नहीं है कि इस ज़िंदगी का करना क्या है। तुम थोड़ा जागो, तुम थोड़े होश में आओ। अब तुम्हारे पास समय नहीं है ज़्यादा कि तुम इस व्यर्थ की बातों में उलझे रहो। जीवन का उद्देश्य क्या है ये तुम उन लोगों से पूछते हो जो खुद ही निरुद्देश्य होकर भटक रहे हैं। सार्थक का तो तुम्हें कोई पता नहीं है और निरर्थक को तो तुम गले लगाकर बैठ गए हो और तुम सोच रहे हो कि तुम सुखी हो जाओगे, तो ये कभी होगा नहीं। तुम्हारी जिंदगी कोहिनूर हीरे जितनी मूल्यवान है और तुम क्या करते हो? तुम उस कोहिनूर हीरे को देकर एक किलो बैंगन ले आते हो और ऊपर से वो जो धनिया फ्री में मिलता है उससे तुम खुश हो जाते हो। तुम क्या समझ रहे हो ये तुमने फायदे का सौदा किया है? याद रखो, तुम्हारी हर पल मूल्यवान है। तुम इसे यूं ही व्यर्थ गवा मत देना। तुम्हारा जीवन कितना मूल्यवान है ये तुम्हें तब पता चलेगा जब तुम ऐसे पुरुष को मिलोगे जिसने कुछ ऐसा मूल्यवान पाया है अपने जीवन में जिसे ये पूरे ब्रह्मांड की संपत्ति को देकर भी खरीदा नहीं जा सकता। तुम्हारे जीवन की व्यर्थता तो तुम्हें तब दिखाई पड़ेगी जब तुम ऐसे पुरुष को मिलोगे जिसने अपने जीवन में कुछ ऐसा सार्थक पाया है जो परम है, जो शाश्वत है। Thank you.